बिल्कुल सही देखा आपने थंबनेल के अंदर, आज एक ऐसी strategy के ऊपर मैं डिस्कशन करने वाला हूँ, पूरी strategy मैं बताने वाला हूँ जिसका कम से कम तेईस साल का, ऑलमोस्ट तेईस साल का मैं Backtest रिपोर्ट भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। strategy की एंट्री कहाँ पे होगी, एग्जिट कहाँ पे होगी, स्टॉक कहाँ पे होगा, ये सारी चीज़ें आज इस सेशन के अंदर हम देखने वाले हैं। और हाँ, ये इतना ज़बरदस्त परफॉर्मेंस हम कैसे कमाएं उसकी पूरी जानकारी आज आपको इस सेशन के अंदर मिलने वाली है। तो दोस्तों ये जो strategy है it is a simple SIP जो आप करते हो बिल्कुल वैसा ही है, लेकिन ये जो SIP हम करने वाले हैं ये हम करने वाले हैं stocks के अंदर, यानी डायरेक्ट डिलीवरी हम परचेस कर, delivery, it's a pure delivery, यानी कोई लेवरेज नहीं, ना कोई फ्यूचर ना कोई option, pure delivery. Stock purchase करेंगे और ये जो हमारी परचेस करने की जो फ्रीक्वेंसी होगी, जनरली जो SIP होता है वो आपने देखा होगा कि वो मंथली बेसिस पे होता है, हर महीने किसी एक तारीख में आप पैसा इन्वेस्ट करते हो इधर थ्रू म्यूचुअल फंड्स और direct in the stock market. लेकिन ये जो हमें SIP करनी है, ये SIP सिर्फ और सिर्फ हमें करनी है on a daily basis, alright, यानी हर रोज हम अपॉर्चुनिटी देखेंगे और हर रोज हम ट्रेड करेंगे। नाउ सबसे पहले ये stock SIP है तो इसके स्टॉक सिलेक्शन के क्राइटेरिया क्या होने चाहिए, उसके लिए here are some of the criteria which is already mention. सबसे पहले जो जो आपका स्टॉक है ये एक ग्रुप का होना चाहिए, ऐसे स्टॉक आपको लेनी चाहिए जिसका जो CAGR है वो कम से कम 10 से ज़्यादा परसेंट का होना चाहिए। ग्रोथ वाले स्टॉक तो चाहिए चाहिए, बिना ग्रोथ वाले जो स्टॉक है उसमें ये strategy आपकी वर्क नहीं करेगी। कोशिश आपको ये करनी है कि जो आपका स्टॉक का प्राइस है वो पाँच सौ रुपये से भी कम यहाँ पे होना चाहिए। पाँच सौ रुपये से ऊपर वाला जो स्टॉक है उसमें ये शुरू मत करो। एंड अगर आपको कोई ऐसा स्टॉक मिल गया जो ग्रोथ वाला हो, दस परसेंट से ज़्यादा CAGR और उसकी वैल्यू दस सौ रुपये या उससे कम हो, तो ये काफ़ी अच्छा है। Now when you are doing the SIP, तो ये जो आपका स्टॉक का जो प्राइस है ना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जितना आपका स्टॉक का प्राइस नीचे होगा उतने आपके नंबर ऑफ क्वांटिटीज आपको ज़्यादा आप परचेस यहाँ पे कर पाओगे। नाउ कुछ गलती आपको इस strategy में बिल्कुल नहीं करनी, specially in the stock selection. ऐसे स्टॉक आपको नहीं लेने कि जो डिविडेंड वाले स्टॉक हो, ऐसे स्टॉक आपको नहीं लेने जिसमें जो डाउन साइड मूव यानी जो नेगेटिव स्विंग आते हैं वो बड़े आते हो, ऐसे स्टॉक आपको नहीं चाहिए। इनफैक्ट आपको स्टॉक सिलेक्ट ही नहीं करनी चाहिए, आपको ऐसे स्क्रिप्ट को सिलेक्ट करना चाहिए जिसका बिजनेस आपको बहुत अच्छा लगता हो। ऑलराइट, मान लीजिए कि एक स्टॉक, मैं हाँ तीन स्टॉक में मैं ही बता दूंगा, लेकिन मान लीजिए कोई ऐसा बिजनेस आपको पसंद हो, फॉर एग्जांपल FMCG का बिजनेस अगर आपको लगता है कि ये बहुत अच्छा है तो FMCG में से बेस्ट स्टॉक आप सिलेक्ट कर सकते हो। तीन स्टॉक आज मैं आपको Backtest के साथ, परफॉर्मेंस के साथ मैं बताने वाला हूं, तो स्टे कनेक्टेड। तो स्टॉक सिलेक्ट मत करिए, आप बिजनेस सिलेक्ट करिए एंड जो आप परचेस कर रहे हो उसको आप वैल्यू समझिए, उसको स्टॉक का प्राइस आपको नहीं समझना है। Now the next and very important part कि ये जो strategy है इसमें हमने चलो स्टॉक सिलेक्शन कर लिया। Now the next one is कि इसके अंदर हमारा एंट्री का क्राइटेरिया क्या होना चाहिए। तो एंट्री का, एंट्री का जो क्राइटेरिया है वो बहुत ही सिंपल है। ये एक डेली SIP है, यानी रोज हम यहाँ पे ट्रेड करेंगे। हम यहाँ पे या तो वैल्यू के हिसाब से, या आप सोच सकते हो कि भाई रोज मुझे फॉर एग्जांपल दो हज़ार रुपये के शेयर परचेस करने खरीदने हैं, जितने भी शेयर्स आए, या तो आप क्वांटिटी सेलेक्ट कर सकते हो कि भाई रोज मैं फाइव क्वांटिटी में परचेस करूंगा इररेस्पेक्टिव टू द प्राइस. तो या तो आप वैल्यू सेलेक्ट करो या तो आप क्वांटिटी सेलेक्ट करो, आप जम्बलिंग आप नहीं कर सकते, किसी एक के ऊपर आपको अभी ही फिक्स डिसीजन बनाना पड़ेगा।
नाउ ये जो डेली SIP यानी रोज हम ट्रेड करेंगे, रोज हम बाई करेंगे और ये हम करने वाले हैं तीन बजे, सिर्फ और सिर्फ तीन बजे, ना तीन बजे के पहले ना तीन बजे के बाद, पाँच दस मिनट प्लस माइनस चलेगा, लेकिन बहुत बड़ा आपका डिफरेंस नहीं होना चाहिए। जैसे मार्केट खत्म होने के पहले या दोपहर में या सुबह, इस तरीके से आप करोगे तो रिजल्ट आपको नहीं मिलेगा। नाउ कुछ आपको पर्क्स, जैसे पर्क्स यानी क्या कि आपका जो रिटर्न है ये एनहांस करने के लिए क्या करें। अगर आप सिंपल एक डेली SIP अगर आप करोगे तो आपके 20 से 22 वर्किंग डेज होंगे, लेकिन ये 20 से 22 वर्किंग डेज में कई बार आप जो बाइंग करोगे वो एक्सपेंसिव बाइंग होगा। नाउ एक्सपेंसिव बाइंग के संदर्भ में एक चीज आप याद रखिए कि चाहे कुछ भी हो जाए, अगर आप एक्सपेंसिव बाइंग करोगे, जितना ज्यादा आप महंगा बाई करोगे उतना ज्यादा आपका जो आरओआई है वो आपका रिड्यूस होगा। तो ये आरओआई बढ़ाने के लिए हम क्या करें, एक्सपेंसिव बाइंग हम ये कैसे डिसाइड करें कि एक्सपेंसिव बाइंग नहीं है। सिंपल है, सबसे पहले आपको जैसे आपको क्या करना है, रोज आपको बाई करना है। कितने बजे आपको बाई करना है, आपको तीन बजे बाई करना है, या तो क्वांटिटी और वैल्यू के हिसाब से। और ये बाय आप एक ही कंडीशन में करोगे, अगर जो मेरा स्टॉक है वो नेगेटिव है, नेगेटिव पाँच रुपए हो या पचास रुपए हो या पाँच पैसा हो या पाँच सौ रुपए हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, स्टॉक मेरा नेगेटिव होना चाहिए। कल के क्लोजिंग से स्टॉक मेरा नेगेटिव होना चाहिए तभी करूंगा। या तो जो मेरा स्टॉक है ये कल के क्लोजिंग से दो परसेंट गिर चुका हूं, मैं कर सकता हूँ। दो परसेंट की गिरावट सुबह ग्यारह बजे भी आ गए तो भी आप कर सकते हो और तीन बजे आए तो भी आप कर सकते हो, लेकिन दो परसेंट की गिरावट या जो स्टॉक आपका नेगेटिव है ये आपको चाहिए चाहिए। क्यों? देखो stock market के अंदर मेजरली दो ट्रेंड होते हैं, एक तो आपका अप ट्रेंड होता है एंड दूसरा जो है वो आपका डाउन ट्रेंड होता है। अगर डाउन ट्रेंड अगर आपका आ रहा है और अगर आप यहाँ पे बाइंग आप कर रहे हो तो नेचुरली आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, बॉटम फिशिंग आप कर रहे हो। यहाँ पे आप नेचुरली वैल्यू बाइंग आप कर रहे हो। यहाँ पे आप सस्ता यानी इस जगह पे जो आप बाइंग कर रहे हो it is naturally called a cheap buying, alright. अब जब महंगा होगा उस समय आप बाई करोगे तो आपका आरओआई रिड्यूस होगा। जब सस्ता होगा कोई भी स्टॉक उस समय आप अगर बाई करोगे तो आपका आरओआई भी रिड्यूस, आपका आरओआई इंक्रीज होगा, आपका जो capital रिक्वायरमेंट है ये आपका रिड्यूस होगा एंड साथ में जो आपका रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो जो है ऑलराइट ये आपका यहाँ पे इंक्रीज होगा, यानी ये सारी चीजें आपके फेवर में जाएगी। ओनली इन अ कंडीशन, एक तो तीन बजे ही ट्रेड करना है, या तो जो मेरा स्टॉक है वो दो परसेंट की गिरावट पे आ चुका हो एंड जब नीचे गिरे तभी बाय करना है, एक्सपेंसिव बाइंग नहीं करना है। अब ये strategy का एग्जिट बताऊं उसके पहले ये जो strategy है इसके नेचुरल एडवांटेज क्या है। सबसे पहले यहाँ पे जब भी आपका स्टॉक नेगेटिव है तब आप बाय कर रहे हो, इसका मतलब आपका एक्यूमुलेशन हो रहा है, वो भी सस्ते वाले प्राइस में। जब भी कोई स्टॉक गिरेगा और उसके अंदर आपका मल्टी डेज या मल्टी वीक या मल्टी मंथ का कंसोलिडेशन आएगा, उस समय अगर आप बाय करोगे तो नेचुरली आपका जो आरओआई है वो इंक्रीज होगा। तो जब आपका स्टॉक डिस्ट्रीब्यूशन में है, आपने देखा होगा ना कि स्टॉक आपका बहुत बार गिरता है और उसके बाद कंसोलिडेट करता है, तो यहाँ पे इस जगह पे सबसे ज्यादा आपका बाइंग हो गया, यानी जो नेचुरल एवरेज आपका है राइट वो भी आपका रिड्यूस होगा और इनफैक्ट आपका वेटेड एवरेज है वो भी यहाँ पे रिड्यूस हो जाएगा। नाउ इस ये जो मेथड है यानी नेगेटिव आपका प्राइस हो तभी अगर आप बाय करोगे तो आपको और एक फायदा ये होगा कि जो आपका कैश फ्लो है या जो आपका investment है ये बहुत ज़्यादा कंट्रोल में रहेगा। एट द सेम टाइम जब मार्केट गिरे तो one of the major problem is पैसे खत्म हो जाते हैं, तो ये वाला जो प्रॉब्लम है ये आपको नहीं आएगा, ये आपके प्लस पॉइंट में जाएगा। एंड मैं ये कह सकता हूँ कि wealth creation के ऊपर जो ये मैं पूरी सीरीज में कर रहा हूँ, ये मैंने सोचा है कि 2023 एंड 2024 के अंत तक मैं सिर्फ और सिर्फ wealth creation के ऊपर ही डिस्कशन करूंगा। तो this is one of the simplest, easiest and most proven strategy available in the market, directly in the form of stock SIP, जिससे wealth creation हो सकता है, बड़े आराम से हो सकता है एंड परफॉर्मेंस भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। उसके पहले strategy का एग्जिट है वो हम समझ लेते हैं। देखो जनरली कोई भी wealth creation strategy आप लेते हो ना तो ये बाय एंड फॉरगेट वाली strategy होती है और इसलिए मैंने कहा कि जो ग्रोथ है इसको ऐसे ही स्टॉक आपको समझने चाहिए। अब जब आप ग्रोथ वाले स्टॉक में अगर आप यहाँ पे बाय एंड फॉरगेट की strategy आप लगाते हो तो समझ लीजिए वो जो strategy है वो वैल्यूएशन की strategy है, वो रिटर्न या रिवॉर्ड की strategy नहीं है, तो आपका जो वैल्यूएशन है वो इंक्रीज होगा। कई बार आपके साथ ऐसा हुआ ना कि घर खरीदा और राइट 50 लाख का घर खरीदा आज उसकी वैल्यू 1 करोड़ है, तो हम रहे 1 करोड़ के घर में है लेकिन हम उसको बेच नहीं रहे, तो this is called increase in valuation. तो आपकी जो वैल्यूएशन है ये यहाँ पे बहुत रैपिडली इंक्रीज होगी। लेकिन फिर भी अगर आपकी इच्छा हो कि जब आपको बेचना है तो आप तब बेच सकते हो जब आपका सुपर एक्सपेंसिव स्टॉक हो जाए। आपने देखा होगा कि रिसेंटली ये जो स्टॉक है जिसका नाम है कोल इंडिया, आपने देखा होगा कि जब से लिस्टिंग हुआ उसके बाद पहली बार यहाँ पे और दूसरी बार यहाँ पे, यानी अपने पूरे जीवन काल में स्टार्टिंग फ्रॉम द ईयर 2011 इसने दो बार ही बहुत अच्छा बुल मोमेंटम दिया। जो पहला बुल मोमेंटम दिया वो भी एक गिरावट के बाद यहाँ पे आपने देखा था, और ये दूसरी बार जो बुल मोमेंटम आया है ये भी एक बड़ी गिरावट के बाद, लेकिन इस बार जो ये आपका ग्रोथ हो रहा है ये स्लो एंड स्टेडी हो रहा है, बट ये एक्सपेंसिव यहाँ पे स्टॉक हो गया। तो जब भी आपको लगे कि स्टॉक मेरा सुपर एक्सपेंसिव हो चुका है उस समय अगर आप चाहो तो आप अपनी जो पोजीशन है उसको आप एग्जिट कर सकते हो, अदरवाइज आपको अपनी पोजीशन को होल्ड करके ही आपको यहाँ पे रखना चाहिए। या तो जो आपका स्टॉक है वो आपका बबल फॉर्म करे, या तो ओवरऑल जो मार्केट है वो आपके बबल फॉर्म में बन जाए, उसी समय आपको एग्जिट या पार्शियल एग्जिट करना चाहिए, तभी आप यहाँ पे you know maximum return आप ले सकते हो। अदरवाइज अगर आप एग्जिट के बारे में अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है बिल्कुल चिंता मत करिए, जो एक नेचुरल फॉर्म में जो strategy है वो भी अपने आप में एक बहुत तगड़ा यहाँ पे रिटर्न दे सकती है। नाउ यहाँ पे मैंने Backtest निकाला है तीन स्टॉक का। सबसे पहला जो नाम है वो है अंबुजा, दूसरा जो है मैरिको एंड तीसरा जो स्टॉक है वो डाबर। तो ये है मेरा अंबुजा, ये है डाबर और ये है मेरा मैरिको। अगर आप यहाँ पे देखो तो ये जो अंबुजा है इसके अंदर टोटल हमने investment किया। ना ये जो Backtest है ना ये सन 2000 से लेके अब तक का है, यानी आप ये कह सकते हैं कि ऑलमोस्ट 23 साल का यहाँ पे ये Backtest रिपोर्ट आपके साथ मैं शेयर कर रहा हूँ। तो अगर ये अंबुजा सीमेंट में जो strategy मैंने आपको ऑलरेडी अभी मैंने बताई उस तरीके से अगर आप investment करते हैं तो अंबुजा में आपका टोटल investment होता कितना, 4,60,000। देखो ये जो investment है ना ये टुकड़ों में हमने किया है और इसको कितने साल लगे, 23 साल हमने इस स्टॉक को यहाँ पे दिया और टोटल investment हमने 4,60,000 का किया। और आज जिस समय यानी पिछला जो फ्राइडे था, आज तो नहीं, पिछला फ्राइडे के क्लोजिंग के हिसाब से अगर मैं ये 4,60,000 का वैल्यूएशन में निकालता हूँ तो that is eleven lakh ninety two thousand six hundred and zero seven. And जब ये रिसेंटली एक हाई इसने जब बनाया था तो इस समय इसकी जो वैल्यू थी वो sixteen lakh eighty one thousand approximately यहाँ पे थी। तो आप देख सकते हो कि भाई जो 4,60,000 जो कि आपने स्टेप बाय स्टेप आपने investment किया, एक समय पे उसकी वैल्यू सोलह लाख अस्सी हज़ार रुपए तक बन चुकी थी। बिल्कुल ये सेम चीज़ अगर आप यहाँ पे डाबर में देखोगे तो डाबर के अंदर भी जो investment हुआ है वो भी अप्रॉक्सीमेटली four lakh sixty five thousand के आसपास यहाँ पे हुआ है। लास्ट फ्राइडे के हिसाब से जो इसका यहाँ पे वैल्यूएशन अगर मैं देखता हूँ तो fifteen lakh forty seven thousand, कितना fifteen lakh forty seven thousand and round figure में कर देता हूँ, ये रिटर्न मिला। और जब ये स्टॉक ऊपर था ना उस समय इसने सिक्सटीन लाख फोर्टी नाइन तक का यहाँ पे आपको रिटर्न यहाँ पे दिया। तो देखो आपने इन्वेस्ट कितना किया, फोर लाख सिक्सटी फाइव थाउजेंड, आपका अभी करंट वैल्यूएशन कितना है, that is sixteen lakh forty nine thousand. अगर एक सिंपल आर ओ आई निकालने की कोशिश करोगे तो ये साढ़े तीन सौ परसेंट के भी ऊपर आएगा, लेकिन यहाँ पे आपका एक सिंपल आर ओ आई नहीं चलेगा। क्यों? क्योंकि ये जो चार लाख पैंसठ हज़ार जो आपने investment किया ना, कभी पाँच सौ रुपये, कभी हज़ार रुपये, कभी पचास रुपये, कभी दो सौ रुपये, कभी छः सौ सात सौ रुपये, इस तरीके से आपने स्टेजेस में investment किया है और इसीलिए यहाँ पे आर ओ आई नहीं निकाला जा सकता। और इसलिए मैंने पहले ही मैंने कहा था कि ये जो ये जो strategy है ये वैल्यूएशन की strategy है। धीरे धीरे करके आपने तेईस साल के अंदर आपने चार लाख पैंसठ हज़ार investment किया और जिसकी वैल्यू आज तेईस साल के बाद ये जो वैल्यू है ये तकरीबन साढ़े पंद्रह लाख हो गई। नाउ इससे बढ़िया wealth creation की strategy क्या हो सकती है ये आप मुझे यहाँ पे बता सकते हैं। नाउ इसके अंदर कुल मिला के चार पर्क्स यहाँ आते हैं। ये जो पर्क है ये क्या है? पर्क यानी वो खाने वाला पर्क नहीं, यहाँ पे मैं पर्क की मैं जो बात कर रहा हूँ वो ये है कि कुछ एडिशनल अगर आपने इनिशिएटिव लिया, कुछ एडिशनल आपने यहाँ पे फिल्टर्स लिया, कुछ एडिशनल मैकेनिज्म आपने लगाया तो आपका रिटर्न कितना बढ़ेगा। तो यहाँ पे बेसिकली चार पर्क्स मेरे पास ऑलरेडी अवेलेबल हैं, लेकिन मैं शुरुआत के तीन पर्क्स का मैं आपको परफॉर्मेंस में बता देता हूँ। देखो अगर मैं ये पहला पर्क लगा दिया तो यहाँ पे देखो मेरा जो इस ये वाला जो स्टॉक है विच इज माई अंबुजा, देखो अगर मैं कोई पर्क नहीं लगाता, ये सिंपल strategy अगर आप इस्तेमाल करोगे तो आपको कितना यहाँ पे आपका जो रिटर्न है वो कितना होगा, ग्यारह लाख बयानवे हज़ार। लेकिन जब आप ये पहला पर्क वाला, ये जो पहला एक पर्क मेरा है, अगर ये आप लगा दोगे तो यहाँ पे इस जगह पे ये जो रिटर्न आपका जो इंक्रीज हो रहा है वो है अट्ठारह lakh forty five thousand, eighteen lakh forty five thousand आपका टोटल यहाँ पे you know आपका जो प्रॉफिट है वो बढ़ेगा। कुल मिला के साढ़े छः लाख रुपए आपको यहाँ पे ज़्यादा मिल रहे हैं। नाउ थोड़ा सा एडिशनल investment भी लगेगा। यहाँ पे आपने चार लाख साठ हज़ार का investment किया, यहाँ पे इस strategy में थोड़ा सा ज़्यादा investment करना पड़ेगा। कितना? ढाई लाख रुपए ज़्यादा investment करना पड़ेगा। और ये जो ढाई लाख क्या है, मैं फिर से कह रहा हूँ, ये टुकड़े टुकड़े में तेईस साल लगे इसको ये investment करने में। टोटल अगर आपने फर्स्ट पर्क लगा दिया तो सात लाख तीन हज़ार का capital के सामने आपका जो करंट capital हो जाता वो अट्ठारह लाख यहाँ पे हो सकता था। डाबर के अंदर साढ़े सात लाख पंद्रह हज़ार यानी सवा सात लाख रुपए अगर आप यहाँ पे लगाते तो ये capital अभी तेईस लाख रुपए हो सकता था। और even at the same time अगर आप मैरिको में लगाते साढ़े आठ लाख रुपए का टोटल यहाँ पे investment होता और आज इसकी वैल्यू तेईस लाख चौवालीस हज़ार के आसपास है। अगर आपने एक की जगह पे अगर मान लीजिए आपने दो पग लगा देते, ऑलराइट, तो यहाँ पे ये जो this is my perk number one, यहाँ पे मेरा पर्क नंबर टू, थोड़ा सा capital investment और आपका बढ़ेगा। देखो यहाँ पे जो आपका capital investment है वो डबल यहाँ पे हो जाएगा और रिटर्न जो है that is also getting double. Almost आप यहाँ पे चौबीस लाख रुपए टोटल investment कितना, नौ लाख सोलह हजार रुपए के आसपास, और ये वैल्यू आपकी अभी होती तकरीबन चौदह लाख बीस हजार रुपए। और ये मैं फिर कह रहा हूँ ये टुकड़े टुकड़े में थोड़ा थोड़ा किया था। इसके अंदर जैसे आप पर्क्स बढ़ा रहे हो ना, आपका रिटर्न यहाँ पे बढ़ रहा है। आप देख सकते हो कि भाई यहाँ पे अंबुजा के अंदर हमने तकरीबन नौ लाख लगाए, आज इसकी वैल्यूएशन हो जाती है ऑलमोस्ट ट्वेंटी फोर लाख रुपीस। फिर उसके बाद आप यहाँ पे डाबर देखो, डाबर में आपने नाइन लाख अगेन यहाँ पे इसमें आपने इतना ही लगाया और इसकी अभी की जो वैल्यू होती that is almost thirty lakh rupees. And यहाँ पे अगर आप मैरीकॉम में लगाते तकरीबन ग्यारह लाख रुपए का आपका तेईस साल में टुकड़े टुकड़े में investment होता और आज इसकी जो वैल्यू है ये हो सकती थी तीस लाख। एंड जब ये स्टॉक ऊपर था ना उस समय तो इसकी वैल्यू थर्टी सेवन लाख इसकी ये वैल्यू थी। नाउ जो strategy है it's a pure investment वाला strategy. और फिर अगर आखिरी वाला पर्क आप लगा देते तो देखो यहाँ पे अंबुजा में टोटल investment हमारा कितना होता, तकरीबन इलेवन पॉइंट सेवन लाख, और आज मेरी वैल्यूएशन होती कितनी, थर्टी वन लाख सेवेंटी टू थाउजेंड के आसपास इसकी वैल्यू होती। अगर डाबर में सेम strategy अगर हम अप्लाई करते तो टेन टेन पॉइंट एट लाख का ये मेरा टोटल investment होता बत्तीस तेईस साल के अंदर, और इसकी जो करंट वैल्यूएशन होती वो थर्टी एट लाख रुपीस के आसपास होती। और अगर मैरिको में अगर मैं देखता हूँ तो टोटल मेरा investment eleven point four five lakh यहाँ पे हो जाता है और आज इसकी जो वैल्यू है वो तीस लाख ऑलमोस्ट इकतीस इकहत्तर हज़ार रुपये यहाँ पे हो जाती। तो आप देख सकते हैं कि जो capital है ऑलमोस्ट थ्री टाइम्स यहाँ पे ये मल्टीप्लाई हुआ है। अब आप बोलोगे सर ये दस लाख रुपए इतने ज़्यादा तो मुझे नहीं लगाने हैं, लेकिन आप ये बोल रहे हो ये जो दस लाख आपने लगाए या दस लाख रुपए के जो स्टॉक आपने पसंद जो आपने पसंद किए और उसमें जो investment किया है उसको तेईस साल लगे। तेईस साल यानी कभी देखो ये strategy में कभी किसी दिन सौ रुपए का investment, कभी पाँच सौ का investment, किसी दिन हज़ार का investment, ये पूरी की पूरी strategy इस तरीके से यहाँ पे वर्क करती है। और अगर इस strategy का अल्गो आपको चाहिए, देखो डेली sip बहुत पावरफुल है, बहुत यूजफुल है। सिंपल आपको ये strategy एग्जीक्यूट करना है, या तो आप हर रोज तीन बजे एक शेयर बाय करो, और यहाँ पे भी हमने ये किया है, ये जो पूरा परफॉर्मेंस है ना ये सिर्फ एक क्वांटिटी के ऊपर है। तो आज से मान लीजिए कि दस साल पहले अगर स्टॉक का प्राइस मान लीजिए पचास रुपए होता तो पचास रुपए का एक शेयर ही खरीदा, ऑलराइट। तो ओनली वन क्वांटिटी के ऊपर ये पूरा परफॉर्मेंस है। और देखो सिंपल क्वांटिटी अगर हम देखते हैं तो कितना रिटर्न बन रहा है। अब मान लीजिए यहाँ पे अगर मैं वैल्यूएशन के हिसाब से जाता, अगर मैं ये सोचता कि भाई हर महीने लेट से मैं पाँच हज़ार रुपये इस strategy में लगाता तो इसका जो परफॉर्मेंस है, इसका जो रिटर्न है, ये इससे और कई गुना ज़्यादा हो जाता। अब ये जो strategy है इसको हमने अल्गो में कोड करने की कोशिश की है। अगर आप में से जितने भी लोग इस strategy का अल्गो करना चाहते हैं, प्योर इक्विटी, सबसे पहला प्योर इक्विटी, ए ग्रुप वाला स्टॉक एंड वैल्यूएशन की strategy, ऑलमोस्ट तीन गुना वैल्यूएशन यहाँ पे अभी हम देख पा रहे हैं, और इसमें अगर आप पर्क्स लगा दोगे तो और ज्यादा रिटर्न आपको मिलेगा। तो ये strategy को अल्गो, अगर आपको अल्गो के मैनर से चलानी है, आपके कंप्यूटर स्क्रीन के ऊपर आपको दिख रहा होगा ई sip वाला कोड, और इसको इस व्हाट्सएप नंबर के ऊपर which is eight one four one eight three eight two double four, इसके ऊपर आप मैसेज भेज दीजिए। My team is going to share you all the information. And अगर आपकी कोई भी क्वेरी है आप सीधे उनसे अपनी जो क्वेरी है वो रिजॉल्व कर सकते हो।
मुझे पूरा विश्वास है कि ये जो सिंपल sip, देखो प्योर इक्विटी, कोई ट्रेडिंग नहीं, सिंपल डिलीवरी लेंगे, छोटा छोटा investment करेंगे, रोज हम यहाँ पे पाँच सौ रुपये, छः सौ रुपये, दो सौ रुपये, पचास रुपये, जो भी स्टॉक का प्राइस होगा, छोटा छोटा investment करेंगे और एक बड़े वैल्यूएशन के लिए जाएंगे। strategy का एडवांटेज उसका ये है कि ये जो strategy है ये एक wealth creation की, capital बिल्डिंग की strategy है। मुझे हमेशा हर एक क्लाइंट कंप्लेन करता है कि मेरा जो capital है वो कम है। अगर capital आपका कम है, stock market में बड़ा capital बनाना चाहते हो, इससे सेफ सिंपल strategy आपको मिल नहीं सकती नाउ। और अगर इसमें कुछ स्टॉक ऐसे हैं जैसे आपका डाबर है, कभी कभार डिविडेंड दे देता है। मान लीजिए कि आपकी capital, अभी आपका जो स्टॉक वैल्यू है वो तीस लाख चालीस लाख हो गया, ऑलराइट, और चालीस लाख पे अगर इस स्टॉक ने खाली पाँच परसेंट का भी डिविडेंड दिया तो आप कैलकुलेट करिए कि वो रिटर्न कितना होगा। एक समय ऐसा आएगा कि जो डिविडेंड का रिटर्न है वो भी लाखों में पहुंच आपका सकता है। तो ये strategy है, simple easy to execute strategy है। कोई भी क्वेरी है नीचे कमेंट सेक्शन में सवाल करो, otherwise you can talk to my executive. I am going to see all of in the next session. Till then take care of your hard earned money and जय हिंद।